हेलो गाइस कैसे है आप लोग स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नहीं वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि अगर आपके रियल मी C3 फोन में वीडियो को नोट शोइंग प्रोब्लेम देखने को मिल रहे तो इस प्रोब्लेम को आप लोग कैस यहाँ पर से मैं इसकी बात कर रहा हूँ तो अगर आपके फोन में यह प्रोब्लेम है तो इस प्रोब्लेम को आप लोग कैसे solve करोगे तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को इसलिए वीडियो को आज तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लिजिए तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो इस प्रोब्लेम को solve करने के लिए आपको सबसे पहले सेटिंग्स में जाना है और यहाँ पर एक option होगा एप्स का तो इस एप्स के option पर क्लिक करना है यहाँ पर एक see all apps का option होगा इस पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ पर आपके phone में जितने भी application होंगे सब show हो जाएंगे यहाँ पर से आप लोगों को phone के application को धुनना है जिससे आप लोग करते हो धुनने के बाद इस पर क्लिक कर दीजिए क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक notifications का option होगा notifications पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ पर देख सकते बहुत सारे notifications है आपके phone में और भी हो सकते हैं तो यहाँ पर से सभी notification को आप लोगों को on रखना है अगर आपके फॉन में यहाँ पर से एक दो या तीन भी नोटिविकेशन ओफ रहेंगे तब भी आपके यह फॉन में यह प्रोब्लेम देखने को मिल जाएगा तो यहाँ पर से सभी नोटिविकेशन ओफ नहीं रहना चाहिए अगर फिर भी आप ल इप्लिकेशन का जो भी यूजर दाटा केची सेटिंग्स वगरा होगा वो सब रिसेट हो जाएगा रिसेट होने के बाद आपका जो यह प्रोब्लेम है वो भी सॉल्फ हो जाएगा तो ऐसे करके जो आप लोग अपरे रियलमी सी थ्री फोन में वीडियो को नोट शोइंग प्रोब्लेम को सॉल्फ कर सकते हो तो कैसा लगा आप लोगों कोई वीडियो अगर वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिये और चैनल को सब्सक्रैब जरूर से कर लीजिये मिलते हैं कर लेक Nox वीडियो में तब तक के लिए बाए बाए